दोस्तों इन्फिनिक्स इंडिया मार्केट में एक से उपर एक स्मार्टफोन धड़ा धड़ लॉंच करता जा रहा है कुछ दिन पहले इन्फिनिक्स S4 Hot 7 Pro Smart 3 Plus लॉंच किया था अवी और एक स्मार्टफोन लॉंच कर दिया है इन्फिनिक्स Hot 7 और इसका प्राइस रखा है 8,000 रूपीज तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 4 अच्छाया एंट 6 कमिया जिसके साथ इन्फिनिक्स Hot 7 इंडिया में लॉंच हुआ है और मुझे लगता है एए वीडियो देखने के बात यूट्यूब में इन्फिनिक्स Hot 7 का रिव्यू आपको नहीं देखना पड़ेगा तो वीडियो को ध्यान से लाश्ट तक जरूर देखना और चैनल में न्यू हो तो सस्क्राइब करके बेल आइकन को भी बजा देना और इस वीडियो की लाइक टर्गेट राखते हैं 500 लाइक्स का उमीद है अब लोग पूरे कर दोगे सो गाईस चैनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो बात करते हैं पहले कुछ अच्छाई की बारे में दोस्तो जो पहला रीजन है वह गईस इसका कैमेरा दोस्तो 8,000 रुपीस में पहली बार इन्फिनिक्स की तरफ से आपको 30 प्लास 2 मेगा बिक्सल का डूयल सेल्फी कैमेरा देखने को मिल रहा है जो की काफी अच्छी बाद है एंड बैक सेट की तरफ वी डूयल कैमेरा 13 प्लास 2 मेगा बिक्सल का मिलेगा ऐसे भी इन्फिनिक्स का बहुत सारे स्मार्टफोन का मैं रिभ्यू किया हूँ कैमेरा रिभ्यू यहाँ पे जाके देख साकते हो आई बेटन में दूसरा स्मार्टफोन का तो इन्फिनिक्स का जो पिक्चर क्वालेटी है वो बेटा होता है दूसरा जो रिजन है वहे गईस इसका बैटरी 4000 एमिज की वैटरी दिया है जो की काफी पावरफुल बैटरी है अब एक बार चार्च करने के बाद दो दिन तक आप यूस कर पावगे जो की काफी अच्छी बात मुझे लगा है तेसरा जो रिजन है वहे गईस इसका स्टोडेज 4GB प्लास 64GB स्टोडेज देखने को मिल जाएगा और अभी 8000 रुपीज में जो सारे स्मार्टफोन मिलता है सारे के सारे स्मार्टफोन में आपको 3GB, 3DLGB या तो 2GB, 16GB मिलता है 4GB, 64GB कोई भी ब्रैंट ओफार नहीं कर रहा है जहांपे इनफिनिक्स हम लोगों को ओफार कर रहा है 4GB, 64GB तो काफी अच्छा काम कर रहा है इनफिनिक्स चौथा जो रीजन है यहां पर आपको डेरिकेटेट सिम स्लोट देखने को मिल जाएगा 64GB का स्टोडिस तो दे रहा है उसके उपर से अलग से आप डेरिकेटेट माइक्रो एच्डी काट लगा पाओगे जो की काफी चिवाद है अब डेरिकेटेट सिम स्लोट अभी के जमाने सभी लगों को चाहिए दोस्तो आप बात करते हैं कुछ कमिया के बारे में जिसके साथ इनफिनिक्स होट सेबिन इंडिया में लाँच हुआ है अभी टाइम है गाली का दोस्तो मैं यहाँ पे रिव्यू दे रहा हूँ नहीं कोई बुराई कर रहा हूँ जो पहला कमिया है ओहे गैस इसका प्रोसेसर यहाँ पे आपको मेडियाटेक का हिलियो P25 चिपसेट दिया है जो की उतना पावरफोल नहीं है 8,000 रूपीस में इससे भी बेटर चिपसेट आपको देखने को मिलता है अगर आप गेमिंग के लिए एक स्मार्टफोन खरे दिना चाहते हो तो आपके लिए एफोन नहीं है दूसरा जो कमिया है यहाँ पे आपको LED नोटिफिकेसन लाइट नहीं मिलेगा अभी के जमाने में LED नोटिफिकेसन लाइट बहुत माइने रखता है मेरे लिए बहुत माइने रखता है आप बताओ क्या आपके लिए LED नोटिफिकेसन लाइट माइने रखता है तेसरा जो कमिया है इसका build quality दोस्तों यहाँ पे आपको polycarbonate मिलेगा metal जैसा fill तो देगा लेकिन गईस metal नहीं है आपको polycarbonate देखने को मिल जाएगा जो कि इसका minus point है यहाँ पे metal देता तो काफी अच्छी बात रहता चोथा जो कमिया है इसका soft air optimization दोस्तों यहाँ पे by default जो software optimization मिलता है वो उतना improve नहीं है क्योंकि मैं Infinix के बहुत सारे smartphone review कर चुका हूँ और उनमें भर-भर के bug देखने को मिलता है जो कि मुझे अच्छा नहीं लगा है तो यहाँ पे Infinix को उसका soft air customization अच्छी तरह के से करना चाहिए पांचबा जो कमिया है इसका software update दोस्तों यहाँ पे Infinix को software update में भी काम करना चाहिए क्योंकि मेरे पास अभी Infinix Smart 3 Plus था, Ace 4 था Hot 7 Pro था, सारे के सारे Giva जो winners है उसको मैं दे दिया हूँ हाँ, Hot 7 Pro अभी भी है लेकिन इसका यहाँ पे जो software update है ओ उतना खास नहीं है एंट आता भी है तो बहुत लेट करके आदा है तो यहाँ पे थोड़ा बहुत इंप्रूब करना होगा ओ भी software update की जरी है जो कि Infinix यहाँ पे नहीं देता है तो Infinix हो यहाँ पे काम करना चाहिए सटे जो reason या last जो reason है ओए गैस इसका charging time दोस्तो मैं मानता हूँ कि इसका battery काफी powerful है बहुत बड़ा है तो charge करने में बहुत time भी लगेगा लेकिन गैस यहाँ पे Infinix का जो सरे viable charger आता है ओ चार्च करने में बहुत लेट होता है आपको 3 घंटे तक चल जाएगा अभी के जमाने कौन सा smartphone में 3 घंटा लागता है फूल चाचोने में दोस्तो Infinix में 3 घंटा लागता है मेरे पास बहुत सारे smartphone था मैं USB कर चुका हूँ उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों आप यहाँ पर देख साकते हो और गैस यह था कुछ अच्छा हिया कुछ कमिया मैं आपको conclusion part बताता हूँ अगर आपको ममी को या डैडी को phone gift करना है या एक primary phone लेना है सिर्फ call वगरा के लिए तो मैं इस phone को suggest करूँगा gaming के लिए बिलकुल नहीं है ऐसे भी मैं आपको बता दिया हूँ अच्छा या एंड बुरा या आपके हिसाब से आप ले साकते हो कमेंट में बताओ कि आप एक phone लोगे या नहीं वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना एंड उसके साथ सेर भी कर देना अपके दोस्तों के साथ और सस्क्राइब करके बेल आइकन को भी बजा देना क्योंकि मैं ऐसे वीडियो हर रोस लाता रहता हूँ सबसे पहले आप लोगों के लिए तो गैस इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं इस वीडियो में तब तक हमरे साथ बोलते रहिए वारत माता की जयए